उत्तराखंड से जुड़ी एक चौंकाने वाली खबर आ रही है। दरअसल मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से मिल रही जानकारी के मुताबिक वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि जिस तेजी के साथ उच्च हिमालय के ग्लेशियर पिघल रहे हैं, उससे नदियों वाले हिमालय रीजन में आने वाले सालों में पानी का संकट गहरा सकता है। इसका असर हिमालय राज्यों पर तो पड़ेगा ही, साथ ही साथ भारत के पड़ोसी मुल्कों में भी इसका असर देखने को मिलेगा। इसके पीछे वैज्ञानिकों का अपना अपना मत है। दरअसल वैज्ञानिक ऐसा मानते हैं कि इस संकट से बचने के लिए ठोस एक्शन लेने की जरूरत है। ईटीवी भारत वेबसाइट पर छपी खबर के मुताबिक हेमवती नंदन बहुगुणा केंद्रीय गढ़वाल विश्वविद्यालय का high peak plant research institute Uttarakhand के उच्च स्थानों में प्लांट्स पर रिसर्च करता है। इस संस्थान के वरिष्ठ वैज्ञानिक हैं डॉक्टर विजयकांत पुरोहित, जो बताते हैं कि हिमालय रीजन में जंगलों की तरफ तेजी के साथ अतिक्रमण हुआ है। इसकी वजह पर्यटन है और लोग बड़ी संख्या में बुग्यालों, जंगलों में निर्माण कार्य कर रहे हैं। इस निर्माण से नई पौध नहीं बन पा रही है। ये हिमालय के लिए घातक है। वैज्ञानिकों का ऐसा मानना है कि नियोजित विकास भी हमें विनाश की तरफ ले जा रहा है। समय आ गया कि जीडीपी की तरह हिमालय को बचाने के लिए जीईपी यानी ग्रॉस एनवायरनमेंट पर ध्यान दिया जाए। वहीं एक दिलचस्प जानकारी और निकल के आई। दरअसल हिमालय में पानी के स्रोत के लिए सबसे बड़ा कारक चौड़ी पत्ती वाले पेड़ होते हैं, लेकिन उनका पारिस्थितिकी तंत्र प्रभावित हुआ है। इससे इस इलाके में पानी का संकट गहरा सकता है। स्रोत सूख रहे हैं। इसके साथ साथ हिमालय रीजन में कार्बन उत्सर्जन के कारण गर्मी बढ़ रही है। इससे हालात ये बन रहे हैं कि मध्य हिमालय में उगने वाले पेड़ पौधे उच्च हिमालय की तरफ अपने को शिफ्ट कर रहे हैं। जैसे देवदार का बीज खुद उड़कर अपने को स्थापित करता है, उसी से ये तरह तरह का चेंज आ रहा है। आ रहे बदलावों का परिणाम ये होगा कि उच्च हिमालय में पेड़ पौधों का अतिक्रमण होगा, यहाँ वर्षा होगी और बर्फ का गिरना कम हो जाएगा। इससे ग्लेशियर पिघलकर खत्म हो जाएंगे। इससे पूरी हिमालयन बेल्ट पर पानी का संकट खड़ा हो जाएगा। इसका असर हमारे देश के पड़ोसी देशों में भी देखने को मिलेगा। वहीं लंबे समय से ग्लेशियर और उस पर कार्बन डेटा पर कार्य कर रहे हैं। जल संकट को लेकर वैज्ञानिकों की इस चिंता पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट में जरूर बताएं।